दोस्तों आज के इस video में बात करने वाले हैं कि व्हाट्सएप पे ऑटोमेटिक जो है मैसेज जो चैट जो होता है वो डिलीट हो जाता है और ये क्यों होता है। मुझे अक्सर कमेंट आता रहता है इसके ऊपर और लगभग मैंने इसका कमेंट बहुत सारा देखा है मेरे अपने वीडियोज़ पे। तो मैं सोच रहा था कि ऐसे ही बग है कोई छोटा सा, लेकिन यही यहाँ पे एक सेटिंग्स है और इस कारण से बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम आ रहा है, तो उसी के ऊपर बात करने वाले हैं। अगर आपके मोबाइल में जो व्हाट्सएप है वहाँ पे आपका मैसेज जो है चैट जो है डिलीट हो जाता है ऑटोमेटिक, तो क्या इसका सोल्यूशन है, कैसे आप इससे बच सकते हो, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखते रहिएगा, क्योंकि वीडियो को अगर आप ध्यान से नहीं देखोगे, समझोगे नहीं बात को, तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो बहुत ज़्यादा नॉलेजफुल है। और अगर आप इस चैनल पर नए हो, पहली बार आकर के वीडियो को देख रहे हो, तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी आपको इस टाइप का वीडियो सब देखने को मिलता रहेगा। अगर आपको और कोई प्रॉब्लम है जिस पर वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है, आपके व्हाट्सएप पे आपका चैट, आपका मैसेज डिलीट क्यों हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स अब जो मैं आपको जो कुछ भी बताने वाला हूँ सब कुछ डिस्प्ले पे शो हो जाएगा। तो सबसे पहले इस बारे में जानने के लिए कि मैसेज क्यों डिलीट हो जाता है व्हाट्सएप पे ऑटोमेटिक, उसके लिए मैं व्हाट्सएप को ओपन कर लेता हूँ। और व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद में फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो एक अनिल नाम से सेव है नंबर, तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया और यहाँ पे कुछ मैं मैसेज अभी भेजूंगा, सेंड करूँगा अनिल को, तो वो मैसेज डिलीट नहीं होगा, ठीक है। अब आपको ध्यान से समझना कि मैं आपको क्या बताने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे इस प्रोफाइल पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। अभी सब कुछ ठीक है, लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन डिसअपीयरिंग मैसेज का है जिसपे आपको क्लिक करके यहाँ से इसको ऑन करते हो तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि turning on this settings will make new messages disappear from this chat after seven days. मतलब ये कह रहा है कि अगर आप यहाँ पे आकर के इस सेटिंग्स को ऑन करते हो और फिर से आप मैसेज करते हो इस बंदे को, अनिल को, तो आपका मैसेज जो है सेवन डेज के बाद डिलीट हो जाएगा, ऑटोमेटिक व्हाट्सएप की तरफ से डिलीट कर दिया जाएगा। तो ऐसे ही अगर आपका नंबर कोई ऐसे आकर के वहाँ पे जो जो भी आपको मैसेज करता है जहाँ पे डिलीट हो जाता है, तो आपको वो देखना है कि आपके नंबर पे आकर के अगर अगला बंदा वहाँ पे डिसअपियर मैसेज को ऑन किया होगा तो आपके फ़ोन में जो व्हाट्सएप है वहाँ पे वो वहाँ पे चैट जो है मैसेज जो है डिलीट हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको देखना है कि अगर आप अपने मैसेज को डिलीट नहीं करवाना चाहते हो, जो आपको कोई मैसेज करता है उसको डिलीट नहीं करवाना चाहते हो, तो उसको बोलिए कि आप जो वहाँ पे उस सेटिंग्स को ऑन किए हो उसको ऑफ कर दीजिए। अगर वो अपने फ़ोन में ऑफ कर देता है तो आपका चैट डिलीट नहीं होगा, लेकिन अगर वो ऑफ नहीं करेगा तो आपका सेवन डेज के बाद आपका चैट जो है वो डिलीट हो जाएगा। तो इसके लिए आप इसमें कुछ नहीं कर सकते हो। आप जिस हिसाब से अगर आप चाहते हो कि अनिल को मैं कुछ मैसेज भेजता हूँ, यहाँ पे अनिल लिखा हुआ है और अनिल को मैं कुछ मैसेज भेजना चाहता हूँ, वो सेवन डेज के बाद डिलीट हो जाए, तो आप यहाँ से इस सेटिंग्स को ऑन करके, डिसअपीयरिंग मैसेज को ऑन करके यहाँ पे इसको ऑन करके छोड़ सकते हो, तो वो जो है वहाँ पे डिलीट हो जाएगा।
तो इसी प्रकार से आपको जो कोई मैसेज करता है और उस प्रोफाइल में जाता है और वहाँ पे मैसेज जो डिलीट हो जाता है तो वो अगला बंदा जो उसको ऑन किया है इस कारण से होता है। तो इसमें आप कुछ नहीं कर सकते हो, बस इतना ही बोल सकते हो उनको कि आप जो इस सेटिंग्स को ऑन किया उसको ऑफ कर दीजिए, क्योंकि मैसेज डिलीट हो जाता है। अगर वो ऑफ कर देता है तो आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो ये कोई बग नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, ये एक सेटिंग दिया गया है और ये सेफ रहने के लिए ही सेटिंग दिया गया है। अगर आप चाहते हो तो आप भी इसको ऑन कर सकते हो, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा किसी के साथ चैट करते हो और वहाँ पर कुछ मतलब ऐसा वर्ड लिख देते हो जो आप चाहते हो कि वो मिस हो गया, वहाँ पे डिलीट करना चाहते हो, तो सेवन डेज के बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा अगर आप इसको ऑन कर देते हो तो। तो बस इतना ही था। मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि क्यों आपका व्हाट्सएप मैसेज, आपका whatsapp chat delete हो जाता है। अगर आपको समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर फिर भी समझ में नहीं आया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर से लिखिएगा, होगा तो मैं आपके लिए और एक डेडिकेटेड वीडियो लाऊंगा जिसमें आपको मैं सब कुछ डिटेल में समझाऊंगा, मोबाइल पे करके, लाइव दोनों मोबाइल पे करके, ठीक है। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।